indaur के पलासिया थाने पर अपनी मांगों को लेकर पहुंचे बजरंग दल व हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं पर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज कर दिया गया था। इस पर indaur पुलिस कमिश्नर द्वारा थाना प्रभारी को लाइन अटैच कर पूरे मामले की जांच के आदेश दिए हैं। दरअसल नाइट कल्चर को लेकर बड़ी संख्या में बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने पलासिया थाने पहुंचे, जहां काफी देर तक जब कोई अधिकारी उनसे मिलने नहीं पहुंचा तो कार्यकर्ताओं ने थाने के सामने प्रदर्शन कर चक्का जाम कर दिया। इसके बाद पुलिस ने एक्शन लिया और कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज कर दिया। वहीं आपको बता दें, प्रदर्शनकारी पलासिया थाने पर पहुंचने वाले हैं और वह पुलिस कमिश्नर से मिलना चाहते थे तो उन्हें पुलिस कमिश्नर के आने की सूचना देना थी। जब कमिश्नर नहीं पहुंचे तो उन्होंने चक्का जाम कर दिया और कई घंटों तक चक्का जाम किए जाने के बाद शहर के जो हालात हो गए थे, जिसके बाद पुलिस द्वारा ये एक्शन लिया गया। घटना में 4 पुलिसकर्मी घायल होने की बात सामने आई है। वहीं पुलिस द्वारा 11 संगठन के कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिन्हें बाद में रिहा कर दिया गया। घटना को लेकर bhopal में गृह मंत्री द्वारा दिए गए बयान के बाद एडीजी स्तर के अधिकारी द्वारा जांच किए जाने की बात सामने आ रही है। वहीं पूरी घटना को लेकर indaur पुलिस कमिश्नर मकरंद देउस्कर ने बताया कि मामले की गंभीरता को देखते हुए bhopal पुलिस मुख्यालय से जांच होना प्रस्तावित है। घटना को लेकर सीपी द्वारा ये भी बताया गया कि bhopal से इस मामले को लेकर एडीजे स्तर के अधिकारी indaur आएंगे और पूरे मामले की जांच के बाद ही इस घटना का कारण स्पष्ट हो पाएगा और इस पूरे मामले में थाना प्रभारी को लाइन अटैच कर दिया है।
पुलिस मुख्यालय से जांच किया जाना प्रस्तावित है, जिसके बारे में अग्रिम जानकारी पुलिस मुख्यालय से अपेक्षित रहेगी, इसलिए मैं अभी और जानकारी नहीं दे पाऊँगा। बाकी स्थानीय थाना प्रभारी जिनके थाना क्षेत्र में यह घटना हुई थी, उन्हें तत्काल प्रभाव से पुलिस लाइन से संबद्ध किया गया है।
सर, कल जो प्रदर्शन का गया है, क्या कारण रहा कि पुलिस और ये जो थी वह प्रदर्शन, क्या ट्रैफिक जाम करना ही मुख्य यह पूरी वजह रही या और कोई वजह सर सामने आई प्रथम दृष्टया सर आपके हिसाब से?
इसमें ये जांच का विषय रहेगा, तो जो पुलिस मुख्यालय से जो अधिकारी आ रहे हैं वो जांच में स्पष्ट कर पाएंगे कि किस कारण से ये घटना का प्रेसिपिटेशन हुआ है।
सर, ऐसा भी बताया जा रहा है कि जो बजरंग दल कार्यकर्ता है वो मुलाकात करने आपसे आ रहे थे, कुछ घटनाक्रम हुआ और उसके बाद इस तरह का हंगामा नहीं होता हुआ।
देखिए, मैं इस कार्यालय में बैठता हूँ, पलासिया थाने में नहीं बैठता हूँ। और पलासिया थाने क्योंकि कल शाम तक इनकी ये सूचना थी कि पलासिया थाने में प्रदर्शन करना चाहते हैं। उनके जो बिंदु थे वो दो बिंदुओं के बारे में जानकारी मिली थी कि एक तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं पर झूठे मुकदमे कायम किए जा रहे हैं और बढ़ते हुए पब कल्चर के कारण नशे की प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है। इन दो बिंदुओं को लेकर के पलासिया थाने में प्रदर्शन किया जाना व्हाट्सएप के माध्यम से मालूम हुआ था, कोई आधिकारिक सूचना हमें प्राप्त नहीं हुई थी। और वहाँ पर जो घटनाक्रम डेवलप हुआ उस दौरान चक्का जाम पलासिया चौराहे पर हुआ था, जिसके बाद की जो घटना है उसके उस संबंध में जांच bhopal से एडीजी स्तर के अधिकारी करेंगे।
सर, कुछ बजरंग दल कार्यकर्ताओं का प्रकरण दर्ज हुआ चक्का जाम है जिसको लेकर?
अभी एक प्रकरण वहाँ पर उपस्थित जो लोग थे अज्ञात में दर्ज किया गया है और कुल मिलाकर के अभी इस प्रकरण में 4 पुलिसकर्मी और लगभग 11 बजरंग दल कार्यकर्ताओं का मेडिकल परीक्षण हुआ है।
सर, क्या पथराव की जो बात आ रही है यह सही है या क्योंकि इस पर भी?
इसमें अभी जो पलासिया पुलिस का जो वर्जन है उसके अनुसार 4 पुलिसकर्मियों को चोटें आई हैं।